जल्लीकट्टू तमिलनाडु में एक परंपरागत खेल होता है और ये पोंगल त्यौहार पर आयोजित कराया जाता है और जिसमें बैलों से इंसानों की एक तरह से लड़ाई कहा जाती है और यानी कि बैलों को कंट्रोल में करना होता है। और आप लोग अपनी स्क्रीन पर उसी की एक पिक्चर भी देख रहे होंगे। अब आप लोग कहेंगे कि अभी ये चर्चा में क्यों है, क्योंकि आप देखिए सुप्रीम कोर्ट ने इस खेल पर, इस आयोजन पर सवाल खड़े किए हैं और सुप्रीम कोर्ट यानी हमारी सर्वोच्च अदालत ने कहा है क्या जल्लीकट्टू को, जल्लीकट्टू को किसी रूप में अनुमति दी जा सकती है? क्योंकि आप देखिए इस खेल के पक्ष में है कौन? तमिलनाडु सरकार। और जब इस खेल पर प्रतिबंध लगाने की बात होती है तो आप देखेंगे सरकार इसके पक्ष में खड़ी हो जाती है, प्रतिबंध को नकार देती है। और तमिलनाडु सरकार कहती है कि यहाँ का परंपरागत खेल है और यहाँ के लोगों की भावनाओं से जुड़ा हुआ है। इसमें आप देखिए कई लोगों की डेथ हो जाती, मौत हो जाती है इस खेल में। और सुप्रीम कोर्ट की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं कि हमारे सर्वोच्च अदालत की बात हो रही है और इसकी स्थापना 28 जनवरी 1950 में हुई थी। और आप देखेंगे एक संवैधानिक संस्था है, संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत इसकी स्थापना की बात कही गई है। वर्तमान में इसमें 34 न्यायाधीश हैं, एक आपका मुख्य न्यायाधीश, 33 अन्य न्यायाधीश और इनकी सेवानिवृत्ति की उम्र 65 साल रखी गई है। एक बार आप लोग तमिलनाडु को देख लीजिए। देखिए अपना प्यारा भारत है और इसमें दक्षिण भारत में आप जाएंगे तो आपको तमिलनाडु देखने को मिल जाएगा। चेन्नई इसकी राजधानी है और आप देखेंगे इसकी सीमा आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल से लगती है। तीन देशों से इसकी, तीन राज्यों से इसकी सीमा लगती है। और पड़ोसी देश आप देखिए यहाँ श्रीलंका देखने को मिल जाएगा, पाक जलडमरू, मन्नार की खाड़ी भी आपको भारत और श्रीलंका के बीच देखने को मिलती है। और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में 234 सीटें हैं तमिलनाडु में, लोकसभा में उनतालीस सीटें हैं, राज्यसभा में 18 सीटें हैं। एक लाख तीस हजार अंठावन वर्ग किलोमीटर में आपका तमिलनाडु फैला हुआ है। तो यही से जुड़ा हुआ यहाँ का परंपरागत खेल है क्या बताइए, जल्लीकट्टू। फिर बैलों की एक तरह से आप देखिए प्रतियोगिता होती है। और तमिलनाडु सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय में जल्लीकट्टू का बचाव करते हुए कहा है कि जल्लीकट्टू का तमिलनाडु के लोगों के लिए धार्मिक और सांस्कृतिक दोनों महत्व हैं और इसका प्रभाव जाति व पंथ की सीमाओं से परे है। और आपको बता दूं इस तरह के खेल पर सरकार कभी नहीं चाहेगी कि प्रतिबंध लगे, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि सरकार को वोट बैंक से मतलब रहती है।
और सरकार लोगों के खिलाफ कभी कोई फैसला लेने के बारे में सोच भी नहीं सकती है, भले ही वो उससे कितने भी लोग मारे जाते हों या फिर आप देखिए पशुओं पर क्रूरता फैलता हो, पशुओं को नुकसान होता हो। और राज्य ने विरोध किया कि जल्लीकट्-, जल्लीकट्टू पर प्रतिबंध को तमिलनाडु के लोगों की सांस्कृतिक पहचान पर हमला माना गया है। और उच्चतम न्यायालय की एक संवैधानिक पीठ द्वारा तमिलनाडु के कानून को रद्द करने की मांग करने वाली याचिकाओं के एक समूह की सुनवाई की उम्मीद है। और कानून यह दावा करके जल्लीकट्टू की रक्षा करता है कि सांडों को काबू करने वाला खेल राज्य की सांस्कृतिक विरासत है और संविधान के अनुच्छेद उनतीस एक के तहत संरक्षित है। और संविधान के भाग तीन को आप लोग पढ़ते हैं ना, मौलिक अधिकार, फिर आप देखेंगे कि आपके उन्हीं की बात हो रही है, उन्हीं में आर्टिकल उनतीस आप लोगों को देखने को मिलेगा। और आपको बता दूं, इस तरह की टॉपिक से आप लोग के मुख्य परीक्षा में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, प्रीलिम्स में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, फिर चाहे स्टेट पीसीएस में देख लीजिए या आप लोग सिविल सर्विस में देख लीजिए। और वैसे भी मुझे लगता है इस तरह का खेल कभी चर्चा में रहता है, तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी आपके पास होना चाहिए। जल्लीकट्टू सांडों को बस में करने वाली प्रतिस्पर्धी यानी कि प्रतिस्पर्धा खेल है, जो तमिलनाडु के हिस्से में 200 साल से अधिक पुरानी परंपरा है। कितनी? 200 साल से। ये आप देख रहे हैं, ये लोग परम एक तरह से इस बैल को काबू में करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। और जल्लीकट्टू शब्द केली, सिक्के और कट्टू टाई शब्दों से विकसित हुआ, जो बैल के सींगों से बंधे सिक्कों के एक बंडल को दर्शाता है। तमिल शास्त्रीय काल के महान महाकाव्य सिलपाट्टिकारम में जल्लीकट्टू का संदर्भ भी देखने को मिलता है, ठीक है। और यह तमिलनाडु फसल, यह तमिलनाडु फसल उत्सव पोंगल के दौरान जनवरी के दूसरे सप्ताह में मनाया जाता है। और यह तमिलनाडु के मदुरै, तिरुचिरापल्ली, थेनी, पुदुक्कोट्टई और डिंडीगुल जिलों में लोकप्रिय है, जिसे जल्लीकट्टू बेल्ट के रूप में जाना जाता है। और सबसे लोकप्रिय जल्लीकट्टू मदुरै के पास अलंगनल्लूर में मनाया जाने वाला जल्लीकट्टू है। और जल्लीकट्टू के कानूनी मुद्दों की अगर हम लोग समय रेखा की बात करें तो जल्लीकट्टू पहली बार सन पहली बार 2000 के दशक की शुरुआत में कानूनी जांच के दायरे में आया, जब भारतीय पशु कल्याण बोर्ड और पशु अधिकार समूह पेटा ने जल्लीकट्टू के साथ साथ बैलगाड़ी दौड़ के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी। किसने? पेटा ने। और पेटा आप लोगों को पेटा बता दूं तो ये पशुओं की रक्षा की बात करता रहता है, पशुओं के अधिकारों के लिए बात करता रहता है, ठीक है। तो ये भी आप लोग पेटा की याद रखिएगा। और ये people for the ethical treatment of animals के नाम से आप लोग इसे जानते हैं। 22 मार्च 1980 में इसकी स्थापना हुई थी, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। और ये पेटा के नाम से जानते हैं आप लोग।
और अमेरिकी अमेरिकी पशु अधिकार गैर लाभकारी संगठन है, इसके अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय अध्यक्ष। तो ये आप लोग जरूर देखिए, इस तरह का राष्ट्रीय संगठनों या अंतर्राष्ट्रीय संगठनों, इनके बारे में जरूर याद रखा करिएगा। पेटा या पशुओं के साथ नैतिक व्यवहार के पक्षधर लोग एक पशु अधिकार संगठन है। और जैसा कि आपको बताया कि 22 मार्च 1980 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर संयुक्त राज्य अमेरिका में आप लोगों को देखने को मिलेगा, नॉरफॉल्क वर्जीनिया, संयुक्त राज्य अमेरिका में, ठीक है। तो इसके द्वारा इसकी तरफ से एक आप देखेंगे कि याचिका लगाई गई और 2006 में मद्रास उच्च न्यायालय ने एक युवा दर्शक की मृत्यु के बाद खेल पर प्रतिबंध लगा दिया था। आपको बताया ना कि यहाँ देखिए खेलने वालों की जो इस खेल में शामिल होते हैं उनकी तो डेथ हो ही जाती है, लेकिन आप देखेंगे कि जो दर्शक होते हैं कभी-कभी उनकी भी मौत हो जाती है। हालाँकि तमिलनाडु सरकार ने 2009 में जल्लीकट्टू अधिनियम 2009 का तमिलनाडु विनियमन कानून पारित करके प्रतिबंध से बाहर निकलने का रास्ता निकाला और 2011 में केंद्र में पर्यावरण मंत्रालय ने एक अधिसूचना जारी की जिसमें विशेष रूप से बैल का उल्लेख किया गया था। और 2011 की नोटिस के बाद 2009 के तमिलनाडु रेगुलेशन एक्ट नवंबर 27 के कारण जल्लीकट्टू प्रथा जारी रही, आगे ये जारी रही। और ये the animal welfare board of India और people for the ethical treatment of animals PETA ने सुप्रीम कोर्ट में फिर से एक याचिका दायर की और इसका विरोध किया और नियमों का पालन नहीं किया जा रहा था और सांड वास्तव में क्रूरता के अधीन थे, जैसा कि पशु क्रूरता निवारण अधिनियम 1960 के तहत परिभाषित किया गया है। फिर आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट ने अपने 2014 के फैसले में जल्लीकट्टू पर प्रतिबंध लगा दिया और जल्लीकट्टू अधिनियम 2009 के तमिलनाडु विनियमन को रद्द कर दिया इसने, किसने? सुप्रीम कोर्ट ने। फिर आप देखेंगे जनवरी 2016 में, जिसे स्पष्ट रूप से एक राजनीतिक कदम के रूप में देखा जा सकता है कि केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने तमिलनाडु में चुनाव होने से महीनों पहले एक अधिसूचना जारी करके प्रतिबंध हटा दिया। आपको बताया कि मतलब राजनीति भी इसके चारों तरफ घूमती रहती है। कभी आप देखें इस तरह की प्रथा को रोकने की जो भी कोशिश करता है उसे राजनीतिक नुकसान भी देखने को मिलता है। और जनवरी 2016 में सर्वोच्च न्यायालय ने 2016 की केंद्र सरकार की इस अधिसूचना पर रोक लगा दी, क्योंकि इस, क्योंकि इसे AWBI और पेटा द्वारा चुनौती दी गई थी। फिर आप देखते हैं कि जनवरी 2017 आता है और सैकड़ों प्रदर्शनकारियों ने जल्लीकट्टू पर प्रतिबंध के विरोध में चेन्नई मरीना में एक रैली की। यानी कि यहाँ के लोग भी चाहते हैं कि जल्लीकट्टू हो, सरकार भी चाहती है कि जल्लीकट्टू खेल हो। जनवरी 2017 में तमिलनाडु ने पशुओं के प्रति क्रूरता की अधिनियम की रोकथाम तमिलनाडु संशोधन अधिनियम 2017 और पशुओं के प्रति क्रूरता की रोकथाम जल्लीकट्टू का संचालन नियम 2017 पारित किया और सर्वोच्च न्यायालय द्वारा 2014 के प्रतिबंध के बावजूद संस्कृति और परंपरा के नाम पर लोकप्रिय साड़ों का काबू करने के खेल के संचालन के लिए नियमों में फिर से द्वार खोल दिए। और तमिलनाडु कानून के कारण जल्लीकट्टू की वापसी के बाद सुप्रीम कोर्ट ने फरवरी 2018 में संविधान पीठ को याचिकाओं का एक समूह भेजा था। तो सुप्रीम कोर्ट आप देखिए इस पर प्रतिबंध लगा रहा है, सरकार इसे खोल दे रही है, रास्ता इसका यही चल रहा है। ये भारतीय पशु कल्याण बोर्ड की बात कर लेते हैं ए डब्ल्यू बी आई की। तो यह उन्नीस सौ बासठ में पशु क्रूरता निवारण अधिनियम 1960 की धारा चार के तहत स्थापित एक वैधानिक निकाय है और इसका मुख्यालय आपको हरियाणा के फरीदाबाद जिले के बल्लभगढ़ में आपको देखने को मिलेगा। और बोर्ड शुरू में भारत सरकार के खाद्य और कृषि मंत्रालय के अधिकार क्षेत्र में आता था और 1990 में पशुओं के प्रति क्रूरता की रोकथाम के विषय को पर्यावरण और वन मंत्रालय में स्थानांतरित कर दिया गया है और अब यही आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसकी रचना की अगर हम लोग बात करें तो बोर्ड में 28 सदस्य होते हैं जो तीन साल की अवधि के लिए सेवा करते हैं। और इनके काम क्या रहता है इस बोर्ड का, अब आप देखिए कि इसकी स्थापना की गई है तो कुछ काम तो होगा इसका। तो यह पशु कल्याण कानूनों पर भारत सरकार को सलाह देने वाली एक सलाहकार संस्था है और भारत देश में पशु कल्याण को बढ़ावा देती है और यह सुनिश्चित करने के लिए काम करता है कि देश में पशु कल्याण कानूनों का पालन किया जाता है और पशु कल्याण संगठनों को अनुदान प्रदान करता है। और यह हर जगह जानवरों के साथ मानवीय व्यवहार कैसे किया जाना चाहिए इस पर कई तरह के नियम भी बनाता है। और जानवरों को अनावश्यक रूप से प्रताड़ित करना या प्रताड़ित ना करना यह सुनिश्चित करने के लिए यह अक्सर कड़े कानूनों के लिए मुकदमेबाजी भी करता है ये संगठन। जल्लीकट्टू के खिलाफ अगर तर्क की बात करें हम लोग तो इसके खिलाफ तर्क क्या दिए जाते हैं? नैतिक मुद्दे। भारतीय पशु कल्याण बोर्ड की एक जांच ने निष्कर्ष निकाला कि जल्लीकट्टू स्वाभाविक रूप से जानवरों के लिए क्रूर है, जानवरों के साथ गलत कर रहे हैं। इसके विपक्ष में एक और तर्क दिया जाता है, पशु के प्रति क्रूरता। इस मामले में सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष ए डब्ल्यू बी आई द्वारा प्रस्तुत एक रिपोर्ट में आकल्पनीय यातना पर प्रकाश डाला गया और पूंछ को तोड़ा और मरोड़ा गया और आंख में आंखों में रसायन डाला गया, कानों को विकृत किया गया, जानवर को मारने के लिए धारदार धारदार हथियारों का इस्तेमाल किया गया। इसको लेकर भी इसका विरोध होता है। मानव मृत्यु, इस घटना के कारण कई मानव चोटें और मृत्यु आई हैं और सांडों की मृत्यु के कई उदाहरण देखने को मिलते हैं और इसलिए कहा जाता है कि इस खेल पर प्रतिबंध लगना चाहिए। जानवरों के साथ दुर्व्यवहार, पशु कल्याण संबंधी चिंताएं सांडों को छोड़ने से पहले और सांड को बस में करने के प्रति के प्रतियोगी के प्रयासों के दौरान भी संभालने से संबंधित है।
अब आप देखिए इसके विपक्ष में तर्क दे रहे हैं लोग कि इसे प्रतिबंध रोकने चाहिए, रोक लगाने की बात हो रही है। इसके पक्ष में भी कुछ लोग खड़े हुए हैं और उनके क्या तर्क है, तो वे कहते हैं देसी नस्ल संरक्षण। और इसके समर्थकों की बात माने तो ये कहते हैं कि एक मनोरंजन उपलब्ध खेल नहीं बल्कि देसी पशुओं को बढ़ावा देने और संरक्षित करने का एक तरीका है, जागरूकता है ये। दूसरा, ये सांस्कृतिक महत्व की बात करते हैं। जल्लीकट्टू को तमिल शास्त्रीय काल 400 से 100 ईसा पूर्व के दौरान अभ्यास करने के लिए जाना जाता है और इसका उल्लेख संगम ग्रंथों में मिलता है। और मनुष्य पशु संबंध, कुछ का मानना है कि खेल एक सौहार्दपूर्ण मानव पशु संबंध का प्रतीक भी मानते हैं। अब आप देखिए कि इसके तर्क इसके पक्ष में भी लोग बोल रहे हैं, इसके विपक्ष में भी बोल रहे हैं। लास्ट में आप देखते हैं कि आंसर राइटिंग आप लोग करते होंगे तो एक निष्कर्ष दे देते हैं अपनी तरफ से। हालाँकि जल्लीकट्टू के नैतिक पहलुओं पर आलोचना हुई है, लेकिन जैसा कि तमिलनाडु सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय में ये कहा भी कि यह प्रथा प्रथा है और जो सदियों पुरानी है और एक समुदाय की पहचान का प्रतीक है और जिसे मानव जाति के रूप में विनियमित और सुधारा जा सकता है, पूरी तरह से समाप्त होने की बजाय विकसित होता है। और यह करुणा और मानवतावाद के सिद्धांतों का उल्लंघन नहीं करता है और यह मानवीय माननीय न्यायालय पर निर्भर है कि लोगों को अपनी परंपराओं और संस्कृति को संरक्षित करने का अधिकार है या नहीं है। आप देखते हैं कि हमारे देश में बहुत सारे धर्म को मानने वाले लोग होते हैं, बहुत सारी परंपराओं को मानने वाले लोग होते हैं और हो सकता है कि आप लोगों की नज़रों में कई लोग कई लोग इसके पक्ष में हो, कई लोग इसके विपक्ष में हो, लेकिन उनकी परंपरा अपनी और वो अपनी उन परंपराओं को हजारों साल से उनके चली आ रही तो उसे निभा भी रहे हैं।